नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शरद सिंह और अब हम बात कर लेते हैं China के। चाइनीज गवर्नमेंट ने अभी एक अपना लॉ लागू किया है जिसमें उन्होंने अपने आर्म फोर्सेस को ये पावर दी है कि अगर वो आर्म फोर्सेस में बात करूं तो कोस्ट गार्ड को ये पावर दी है कि अगर वो South China Sea में या फिर पूरे ओशन में अगर हम बात करें जहां China अपना क्लेम करता है कि ये उसका पार्ट है, उसमें जहां भी किसी एक शिप को देखें जो उसे लगता है कि वो इंट्रूड कर रही है तो उसको वो मार के गिरा सकते हैं। तो ये दिखाता है कि चाइनीज जो है वो अब पूरी तरह से एग्रेसिव होते जा रहे हैं। China जो है वो वही पॉलिसी अपना अपना रहे हैं जो कम से कम अस्सी साल पहले हिटलर ने अपनाई थी, जब हिटलर पूरे दुनिया पे कब्जा करना चाहता था। तो एक बहुत ही कड़ा लॉ यहाँ पर China ने दिया है। अब यहाँ पर असर क्या पड़ेगा? अब यहाँ पर असर ये पड़ेगा कि जो South China Sea में कई सारे नेशंस हैं, जो छोटे छोटे से नेशंस हैं, चाहे वो वियतनाम हो, चाहे वो ताइवान हो, चाहे वो इंडोनेशिया हो, चाहे वो और भी कई ऐसे छोटे नेशंस हैं जिन इनके साथ China का एक तरह से South China Sea पे एक लड़ाई चलती रहती है। वहीं देखा जाए तो जापान के साथ भी China का एक विवाद चल रहा है कुछ आइलैंड्स को लेके। अब देखना यह है कि अगर जापान की किसी शिप को चाइनीज अटैक करते हैं फिर जापान का क्या रिएक्शन हो सकता है। तो China ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक या दो कंट्री के साथ उसका विवाद चल रहा है, करीब करीब बॉर्डर इश्यूज को लेके या ओशन इश्यूज को लेके, South China Sea को इश्यूज को लेके करीब उन्नीस कंट्री से उसका विवाद चल रहा है। वहीं अब ये देखें तो China जो है वो अपनी सबमरीन्स को बचाने के लिए कई उसके बाद उसके जो शिप्स होते हैं वो इंडियन ओशन में ओशन में और मलाका स्ट्रेट में भी घुस के चले आते हैं। अब देखना ये है कि अगर China इंडियन ओशन में आते हैं और अगर उनका इंडियन नेवी के साथ कॉन्फ्रंटेशन होता है तब तब मामला कैसा होगा, तब क्या फाइट ज़्यादा हो सकती है। तो ये एक एग्रेसिव पोस्चर है जो चाइनीज गवर्नमेंट ने अपनाया है, जिस तरह वो अपने आर्म फोर्सेस को फ्री हैंड दे रहे हैं South China Sea में या पूरे ओशन में। तो अब मुझे लगता है कि अब बाकी जो कंट्रीज हैं वो भी एक तरह से अब एकजुट होंगी China की इस एग्रेसिव पॉलिसी को लेकर और अब वो देखते हैं कैसे उनको काउंटर करते हैं। वहीं अमेरिका भी जो लगातार South China Sea में घुसता रहता है, जो कहता है कि ये इंटरनेशनल वाटर्स हैं और इन इंटरनेशनल वाटर्स में उसके पास पूरे राइट्स हैं कि वो जा सकें और उसमें जाके पूरा देख सकें कि कैसे एक्सप्लोर वो हो सकता है। तो ये एक जो दो सुपर पावर हैं यहाँ यहाँ भी आके आपस में टकरा सकती हैं। मामला काफी बढ़ता जा रहा है। South China Sea में लगातार China एग्रेसिव हो रहा है और अब देखना यह है कि बाकी कंट्रीज China को कैसे काउंटर कर पाएंगी। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको हमारी प्रेजेंटेशन जरूर पसंद आई होगी और आप आगे भी हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को आज के सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि हर वीडियो सबसे पहले देख पाएं। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।